Hello everyone, welcome back to my channel. तो चलिए बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाकर तैयार करते हैं, जिसे बहुत ही कम सामान में मैंने बनाया है। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो आप शाम के चाय के साथ इस नाश्ते को एंजॉय कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने दो आलू मैश किए हुए ले लिए हैं, एक कप गाजर कद्दूकस किया हुआ, हरी मिर्च दो काट के डाली है और आधा चम्मच मिर्च पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, धनिया काट के डाला है मैंने, हरी धनिया स्वाद के अनुसार नमक तीन चम्मच मैंने इसमें डाला है कॉर्नफ्लोर। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। तो इस तरह से मैंने मिला लिया है। अब हम इसमें दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल डाल के हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हाथों पे तेल लगा के थोड़ा थोड़ा सा भाग लेकर इसे टिक्की का शेप देंगे इस तरह से। बीच में इस तरह से गड्ढा करके मैंने इसमें कद्दूकस किया हुआ चीज़ रखा हुआ है, वो डाल देंगे बीच में और इसे अच्छे से हम कवर कर देंगे इस तरह से। इस तरह से मैंने टिक्की का शेप दिया है। आप चाहें तो अपने मनपसंद आकार में इसे बना सकते हैं। यह नाश्ता खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, झटपट बनकर तैयार हो जाता है। तो अचानक आपके घर मेहमान आ जाएँ तो ये झटपट वाला नाश्ता बनाकर आप उन्हें खिला सकते हैं। बहुत ज़्यादा पसंद आता है ये नाश्ता सबको। तो इसी तरह से हम सारे टिक्की को बना लेंगे। तो इस तरह से मैंने सारे टिक्कियाँ बना ली हैं। अब एक बाउल में तीन चम्मच मैदा डाल लेंगे हम। इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और हम इसे अच्छे से मिलाकर इसमें पानी डालकर हम इसका एक पतला सा घोल तैयार करेंगे। इस तरह से मैंने घोल तैयार कर लिया है। अब इसमें हम ये चीज़ बॉल वाली टिक्की इस तरह से डाल के और हम ब्रेड क्रम्स में इसे हम अच्छे से लपेट लेंगे। तो इसी तरह से हमने सारे टिक्की को ब्रेड क्रम्स में लपेट लपेट कर रख दिया है। अब चलिए इसे तल लेते हैं। तो मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया था। मीडियम हीट पे मैंने ये सारे टिक्की को फ्राई करना है हमें। तो अब हमें इसे उलट पुलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। दोस्तों, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और आगे के वीडियो में आप किस चीज़ की रेसिपी देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके बताइएगा। हम पूरी कोशिश करेंगे कि वो रेसिपी आपके साथ शेयर करें। तो देखिए कितना प्यारा सा लुक आया है, इसका कलर कितना बढ़िया आया है। जितना बढ़िया इसका कलर आया उतना ही खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी था। बच्चे को बहुत ज़्यादा पसंद आया। मेरे घर में सारे लोगों ने बहुत ही प्यार से खाया, इसे बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुआ था।
तो इसी तरह से हम सारे टिक्की को तल लेंगे। तो ये हमारा बनकर नाश्ता बनकर तैयार है। आप इसे चटनी के साथ, केचप के साथ, चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।